तो स्वागत है आपका बाबा के नगरी में उमीद है अच्छे योगे सो गाइस वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो तो देखो मैंने तुम लोगों से पूछा था कि तुम लोगों को अगली वीडियो किस पे चाहिए तो 78% वोट ना बच्पन को प्यार को मिला चाहे सिं अनसारी दिख रहे हैं और वाइबरेटर के मूड में नेहा स्विंग ठीक है ब्रेक अब यही पर और पैच अब यही पर और साथ में और साले बच्चे भी यही पर पैदा करेंगा वह बें डीजिटल और एक साला हम है इस दुनिया में इसी लिए आया ना ताकि वीडियो बना सके और तुम लोग मेरी वीडियो देख सको हम लोग का इस दुनिया में कोई काम नहीं है तो चलो सिंगल लॉंड कुर्सी के पेटी बांद लो क्यूंकि तुम्हारी याद जलेगी जलेगी वह भी जलेगी जो सोच रहे हो सरने वालों की कबरे मैं खुद खोद दूआ बेटे मेरी बारी आन दे मैं सला आज जाके मुझे पता चला कि हमारा जो चरम प्रास है वो बहुत ही ज्यादा स्लो है क्योंकि जमाना बहुत आगे निकल चुका है तुम ये देखी सकते हो जब हमें इनकी उमर के थे न तो हम अपने कच्छे भी नहीं दुवा करते थे हमारे तच्छे हमारी मम्मी धोबदी थी यह साले इस उमर में पहला प्यार तुई मेरा तुही आखरी सनव कर रहे है साले पूरी दुनिया को पता है कि भाइला प्यार चाहिना कमार कभी नहीं टिकता अंदर से उबाला रहा है इंगी हरकतों देखके साला आज मुझे कोई नहीं रोग सकता आज मैं अपने टीचर को नहीं पंप से उड़ाएंगा क्योंकि उन्होंने मुझे बोला था न कि जो हमारा दिल है वो बलड पंप करता है और अक्सिजन सप्लाई करता है पर यह लोग बोल रहे हैं कि इनका दिल पागल है और प्यार करता है इसके बाता है और अलगे और हम दोनो बहुत ले को इस सब देखके गए यो कि पर दिया और वर और उन्हें करा दो और आन्यान काते है वाय !! एक जुज्दे कि भीना रह नहीं सकते हैं। मतलब जीएंगे तो साथी में और मरेंगें तो साथ मैं 20-30 सबसे पहले बड़ातो हो झाइंज विस उमर में हम लोग बापा को देखकर मूत देते थे उस उमर में यो लोग अपने बापच आ कर रिष्टे की बात कर रहे है। तो मैने घर पे बताया मेरी दादी को तो दादी बोली कि ठीक है जा कर ले। ठीक है एँग? जाओ कर लो अरीब भॉष सब्सक्राएप कास, मेरी भी दादी ऐसी होती नो, तो मेरी भी इनके उमर के दो बच्चे होते, अब ये साले पढ़ाई लिखाई के उमर में वाल विवा नहीं किया होता, और आपा टापा नहीं खेल रहे होते न, तो आज मैरेज की स्पेलिंग सही लिख पाते, तो सालों जाओ पढ़ो, अभी टाइम है, मम्मी मेरी साधिकारा दो, मुझे नहीं पता, पर मुझे आज ही करनी है, कैसे भी करनी है, पर मुझे आज ही करनी है, साथी एक साथी कराने के लिए इस बुल दिया, साथी कराने के लिए भूला, एच पल न मार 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 के लिए जोनस के कलर का बना दिया, आपानी साथी दियो पार्यू, इसटो बढ़िस करनी है, आज बोसडी वालों को जिंदा पकड़ना है ये बोसडी वाला 14 साल का है भाई सब जब हम इनकी उमर के थे न तो काटा लगा सौंग भी देखने में पाप समझते थे और ये साल एक दूसरे से साप की तरग चिपके हैं अब देख देख साली की सकल पूरा न हफसी हो वाली है अगर ये वीडियो नहीं बन रहा होता न तो मैं कसम बता रहो यह दूसरे के मुझ में कुला करते और बोलते क्या आपके टूट पिस में नमक है अब मिट जाओ कोई जरूत नहीं है तुमके इस दुनिया में अगर नहीं मिट है न तो हम मिटा देंगे बेटा क्योंके हमारे उमर न टू बन जा टू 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 जा फोर करने में निकल गई और एक साल ही यह है इनकी आसके पूरी उतर ही नहीं रही है अगर तेरे बाप ने वीडियो देख लिया न बेटा तेरा पूरा आसके निकाल देगा और बोलेगा तुम्में ही हो क्यों आज मैं इस चुल्लूबर पानी में अपनी नाग दुभाकर भाई सा मरग जाओंगा चूकि न तुम्हें नहीं पता न मुझे दर्द कितना होता है ये सब वीडियो बनाके और तुम लग सब्सक्राइब भी नहीं करते बताओं सब्सक्राइब करते सिंगल मरोग तुम लोग और मैं नालते एक घर में सोचा वारी खलाते चंदिकी जावे अख़जवी तर्य राता तर्या जवातारों भाई सब्सक्राइब यह वही लॉंटे है ना जो ना वाट्सप पर ऐसी स्टोरी लगाते हैं मूड ओफ फिलिंग सैड विद सिक्स्टीन अनेदर्स एंड रिचार्ज खत्म हो गया है फिलिंग हैप्वी सालों अगर तुम लोग भी ऐसा करते हो नो तो पामेंट करो और ना टैक करो जो ऐसा करता है भाई सब ये वही लॉंडे और लॉंडिया है ना जो रात को बारे बज़े फोन करकर एक दूसरे से बोलते हैं बेबी तुम मेरे लिए जान दे सकते हो लड़का नहीं क्यों बेबी क्योंकि तुम ही तुम मेरे जान हो लड़की सुसु को कहते हैं मूद मेरा बाबू सबसे क्यूट इन सालों को देखो ये लोग फैमिली प्लैनिंग कर रहे हैं साला ये कोई मम्मी बनने की कोशिज कर रहा है तो कोई पापा बनने की कोशिज कर रहा है और किसी को नाना बनाने की कोशिज कर रहा है गभी गभी यही सौसते हैं कि हम पीछे रहागे के जनुरेशन कुछ जादा के चल जारा है सालो बताओ Um tham 7th ciao तुम को पाया हे तुझे सी खोया ह। भाई सब एक हम हैं हम अपना मोजा तक ठीक से नहीं खोश पाते हमें किसी चीज के लिए ने की हैल्प चाहिए मैं असुबा जाते समय जोर से यहीं चिलाओंगे कि मेरा मोजा का है पर जब मम्मी आके ऐसे किसी है तो जाके पता चलता कि मेरे सामने ही मोजा था पहली बार मुझे ये गाना बहुत ही जादा पसंद आया और यह वाला वर्जन तो मेरा बेस्ट है जाने मेरी जाने मन वच्पन कप्या तीरी बेन का आगे गाली आप लोग कमेंट सेस्टन में दे देना पर घुमा अफिरा के देना तो देखो हर एक लभी स्टोरी बहुत ही पर मेरी फेवरेट ना हमारी है हमारी और आग की मतलब 14,000 सब्सक्राइबर तो वीडियो का लाइक करो सेयर करो कॉमेंट करो कॉमेंट करके बताओ वीडियो कैसा लगा काउन सब पार सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और नय हो तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना साथ म सब्सक्राइब मैं क्यों मैं आया का वीडियो निकालूंगा तो मुझे इंस्ट्राग्राम पर आ जो फॉलो कर लो टूटर पर फॉलो कर सकते हो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तब तक के लिंजवाय करो मिलता हैं बहुत ही जल्द कर्स्विल वीडियो लेकर कि जल्द करें गिया के लिंट